तो अब हम लोग बात करेंगे कि क्या हो रहा है ब्लॉगर्स के न्यू अपडेट आने के बाद। ये मेरे एक सब्सक्राइबर के साथ हुआ है, ठीक है। तो मेरा एक सब्सक्राइबर है, वो मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज करके बताया कि उनका जो ब्लॉग है वो डायरेक्टली ब्लॉक हो गया है। उन्होंने स्क्रीनशॉट भेजा है, देख सकते हैं कि उनका ब्लॉग जो है वो लॉक हुआ है और इधर लिखा है we received the request for a review on this, okay. Blogger will मतलब वो लोग जो है पहले वेरीफाई करेंगे कि कोई वायलेशन तो नहीं हो रही। नाउ ये क्यों हो सकता है, इसकी मैं आपकी 2 से 3 वजह बता सकता हूँ, ठीक है। पहला कि आपके blogger में कोई जाके कोई आपको रिपोर्ट करा है, ठीक है। सिंपल सी बात यह है कि आपने रिपोर्ट वाला बटन दिया था जिसका फ़ायदा उठाया और उन्होंने रिपोर्ट कर दिया, या उनको कोई कंटेंट पसंद नहीं आया तो उन्होंने आपके कंटेंट को रिपोर्ट कर दिया। ना blogger में ये होता है, ठीक है। और चाइल्ड पॉलिसी के बारे में भी बात करेंगे। और अगर आपके blogger में मैं लेके चलूँ, ठीक है, तो बेसिकली जो सारे थीम्स होते हैं उनमें तो होते ही हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये लगाए कैसे जाते हैं। सो लेआउट, ओके, तो अगर आप डिफ़ॉल्ट थीम्स यूज़ करते हैं तो उनमें तो ये आपको मिल ही जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक गैजेट होता है, ओके, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसको report abuse, report inappropriate content, अगर ये आपके में था, ठीक है, आपके साइड बार में लगा था या कहीं भी लगा था, आपने उधर से कोई रिपोर्ट किया है तभी आपका ये लॉक हुआ है। पहला ये था इसका सॉल्यूशन, ठीक है, कि अगर कोई रिपोर्ट कर दिया है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, फिर आपको रिव्यू के बाद वेट करना पड़ेगा, उन लोग रिव्यू करेंगे, उसके बाद फिर देखा जाएगा आप क्या कर सकते हैं उन लोग को आपके ब्लॉग को। सेकंड थिंग क्या हो सकता है कि देखिए, आपको एक और काम करना है कि आपको ना हर हफ्ते में एक बार सेटिंग में जाने के बाद, सबसे नीचे आने के बाद बैकअप कंटेंट कर लेना है, ताकि अगर आपके साथ इन फ्यूचर ये हो, क्योंकि देखिए अब blogger बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है, ठीक है। मैंने जस्ट एक वीडियो बनाई है, ये वीडियो अभी जस्ट पोस्ट किया हूँ और यहाँ पर मैंने आपको बताया भी है, आपने देखा अभी अभी कुछ नया आया, ये देखिए यहाँ पर इमेजेस, कोई दिक्कत नहीं है।
आपने अभी डिलीट करा।
तो ऐसे करते हैं ऑटो ब्लॉगिंग यूट्यूब वीडियोस की। और जैसे कि आपने
और मैं आपको एक चीज़ और, ये देखिए, तो ये पता नहीं क्यों मेरे को मेरी <laughs> ब्लॉग अच्छे से नहीं दिखा रहा है, तो एक काम करते हैं, इसको अच्छे से खोल के देख लेते हैं वीडियो को, पता चल रहा है मेरे को मेरे ही वीडियो को कॉपीराइट आ जाए। सो क्वालिटी सबसे हाई कर लेते हैं, 720p।
सो देखिए जस्ट now ये डिलीट किया था मैंने।
और देखिए बाकी सब में तो कुछ दिक्कत नहीं है।
तो देखिए यहाँ पर लिखा है क्लियरली, ठीक है, ये blogger ने डिटेक्ट कर लिया था खुद ही।
ओके सो
और एक सेकेंड में थोड़ा सा पहले आता हूँ,
और रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ
और ये ऑटो ब्लॉक हुआ। So this post was unpublished because it violates the blogger community guidelines. ये पोस्ट जो था ये कम्युनिटी गाइडलाइंस को मतलब सोच रहे हैं blogger ने खुद डिटेक्ट कर लिया कि भाई ये हमारे कम्युनिटी गाइडलाइंस को मतलब फॉलो नहीं करता है, समझ रहे हैं।
पर पोस्ट आ चुके हैं। This post was on.
तो ये देखिए blogger का अभी अभी का अपडेट है, पहले ऐसा नहीं होता था, ठीक है।
Okay, so अब ये काम नहीं करेगा। blogger के कम्युनिटी गाइडलाइंस को प्लीज़ अपडेट the content.
तो इसके आगे की बात अगर मैं करूं तो थोड़ा सा इसको और आगे बढ़ा के मैं आपको इसके अंदर का कंटेंट दिखा देता हूँ।
और इस वाले वीडियो में कुछ दिक्कत आई
ये देखिए, सो इसको मिनिमाइज नहीं कर सकता ये वीडियो।
है, ठीक है, यानी इसमें कुछ ऐसा चीज़ यूज
देख सकते हैं ये जो कीवर्ड्स है बस इतना ही है, और ये टाइटल में, ठीक है, कॉमेडी प्रैंक,
हुआ है जो कि गाइडलाइंस को पहली बार, यार ये चलो ठीक है, ये पोस्ट को हम लोग डिलीट ही कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
और ये भी हटा के इसको भी मिनिमाइज करूँगा अभी। तो देखिए इतना सा था तब भी ये वायलेट किया है blogger की कम्युनिटी गाइडलाइंस को। तो आपको इसी कारण से आपको बच के रहना है, ठीक है। blogger बहुत एडवांस हो गया है, वो हर एक बेसिक चीज़ को चेक कर रहा
और किसी में तो नहीं आई यार, पहली बार देखने पे ऐसा कुछ दिख रहा है।
है ना। तो ये था एक वीडियो, इसको हटा देता हूँ और यूट्यूब को भी हटा देता हूँ।
सो
अब हम लोग जानते हैं कि और क्या रीजंस हो सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको ये कंटेंट कैसे टाइप के डालने चाहिए, इसके ऊपर भी मैं आपको ये लिंक नीचे दे रहा हूँ। बेसिकली मैं आपको एकदम ऊपर ऊपर की चीज़ें बता देता हूँ। अगर आप एडल्ट कंटेंट पोस्ट कर रहे हैं, ठीक है, अब वो क्या होता है हेल्थ में भी हम लोग कई बार जो कंटेंट होते हैं वो हैवी कंटेंट होते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पता है, हेल्थ का ब्लॉग है, अगर आप इन केस, ठीक है, आप कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं जो एडल्ट हैं, तो आपको सेटिंग में जाके यहाँ पर एडल्ट कंटेंट में वार्निंग शो करनी चाहिए, ठीक है। बस कम से कम वार्निंग तो शो कर दो अगर आप सही में ऐसे कोई पोस्ट कर रहे हो तो। सेकेंडली, अगर आप कोई चाइल्ड अब्यूज़ या ऐसी चीज़ों के ऊपर बना रहे हो, जैसे किसी बच्चे के आपने उसके ऊपर लिख दिया, ठीक है, और उसके बारे में आप उसको उसके सेक्सुअल कंटेंट को आपने कुछ डाल दिया, ठीक है, तो ये सब चीज़ें जो है ना इलीगल है एक तरीके से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपके blogger में सिंपली आपके ब्लॉग को लॉक कर सकती है। डेंजरस एंड इनलीगल एक्टिविटीज़, ठीक है, और हैरासमेंट के ऊपर आप लिख रहे हैं, ठीक है, हेट स्पीच आप लिख रहे हैं, ठीक है, जो वॉयलेंस फैला रहा है, ठीक है, यहाँ पर और चीज़ें हैं, ठीक है, मिसलीडिंग कंटेंट है, ठीक है, और आपको और भी चीज़ें हैं यहाँ पर लिखेंगी मिलेगी, ठीक है, ये सब आपको देख लेना है एक बार।
ठीक है। स्पैम नहीं करना है, स्पैम वाली चीज़ों को प्रमोट नहीं करना है, टेररिस्ट के बारे में नहीं लिख सकते, copyrighted content, it's our policy to respond, clear notice, ठीक है, तो कॉपीराइट कंटेंट भी आपको प्रोवाइड नहीं करना है। Please don't provide links to site where your readers can obtain unauthorized downloads, ये सब लिंक भी आपको प्रोवाइड नहीं करनी है, मिसलीड नहीं करना है। तो ये सब कई चीज़ें हैं जो blogger खुद से वेरीफाई नहीं कर सकता है, लेकिन कोई अगर रिपोर्ट कर दिया है तो फिर आपको रिपोर्ट यहाँ देख सकते हैं, रिपोर्ट सिंपल सा होता है यार, blogger में एक रिपोर्ट कोई डालना कोई बड़ा चीज़ नहीं होता है, समझ रहे हैं। तो ये सब रिपोर्ट से बचना है आपको, है ना। और एक मेन चीज़ थी मैं आपको बता रहा हूँ जो मेरे को लगता है कई लोग को नहीं पता है, वो क्या था, हाँ ये देखिए, do not use blogger as a way to make money on adult content, समझ रहे हैं। For example, don't create a blog that contains ads और लिंक्स टू कमर्शियल साइट्स, ठीक है। <laughs> बोल नहीं सकते, शायद यूट्यूब के सबटाइटल्स में आ जाएगा, मैं कोई स्ट्राइक ना पड़ जाए। तो ये सब आपको समझना पड़ेगा। जैसे आप कोई एड बैनर लगा रहे हैं किसी थर्ड पार्टी का और वो गलत एड प्रोवाइड कर रहा है आपको, आप भले उससे ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, लेकिन वो सब एडवर्टाइजमेंट आपको पता है कि वो blogger में गलत है, आपके ब्लॉग में वो गलत है, क्योंकि आपने एज वेरिफिकेशन नहीं लिया और आपने वार्निंग भी नहीं दिखाई अपने ब्लॉगर्स के रीडर्स को कि ये ठीक है। तो ये सब चीज़ें से आपको बच के रहना है। एड्स भी अच्छी जगह का लगाएं, media.net है ना, गूगल एडसेंस है, ये सब का यूज़ करें, ठीक है। तो इसीलिए आपका blogger ब्लॉक हो सकता है, यही सब कारण थे, ठीक है। और मिलते हैं किसी अगली अच्छी वीडियोस के साथ, तब तक के लिए गुड नाइट।